जय हिंद। एक बार फिर से आप सभी का तहे दिल से हार्दिक स्वागत है exam Guruji by Arvind sir YouTube channel में। मेरे प्यारे भाई UPSSSC PET 2022 के लिए आपकी प्रैक्टिस क्लास जो है ये स्टार्ट हो चुकी है। तो हमारे सभी प्यारे भाई बहन जल्दी से जल्दी आ जाएंगे और अपने मित्र को भी इसके बारे में जानकारी दे देंगे। तो प्लीज़ एक बार सभी मित्र पहले क्लास को लाइक कर दीजिए और जो भी प्यारे भाई बहन चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं वह सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे ताकि आने वाली हर एक नई क्लास की नोटिफिकेशन आपको समय से मिला करे, आप हर एक नई UPSSSC PET की प्रैक्टिस क्लास को आसानी से देख सकें। तो चलिए मेरे प्यारे भाई आज की इस बेहतरीन PRACTICE SET की शुरुआत करते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूंगा इसकी इसके पहले के सारे PRACTICE SET आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। चैनल की प्लेलिस्ट को विजिट कीजिए, UPSSSC PET exam 2022 PRACTICE SET के नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है, जाकर के आप हर एक क्लास को क्रम के अनुसार देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए गाइस आज के इस PRACTICE SET की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने, तीसरे एंग्लो मैसूर युद्ध को रोकने के लिए टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों के साथ कौन सी संधि की? तीसरे एंग्लो मैसूर युद्ध को रोकने के लिए टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों के साथ कौन सी संधि की? इसका सही आंसर हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा यहाँ पर श्रीरंगपट्टनम की संधि। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर ऑप्शन बी श्रीरंगपट्टनम की संधि बता रहे हैं, बिल्कुल सही करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला गाइस क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन poverty and un British rule in India के लेखक हैं? निम्नलिखित में से कौन poverty and un British rule in India के लेखक हैं? ये प्रश्न आपसे पूछ रहा है, फटाफट आंसर देने की कोशिश कीजिए। क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा दादा भाई नौरोजी। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि poverty and un British rule in India के लेखक जो हैं ये हैं दादा भाई नौरोजी, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने, 1815 ईस्वी में निम्नलिखित में से किसने कलकत्ता में आत्मीय सभा की स्थापना की? मेरे प्यारे भाई आत्मीय सभा की स्थापना जो है ये किसने की, ये प्रश्न आपसे पूछ रहा है, जल्दी जल्दी आंसर देने की कोशिश कीजिए। तो ध्यान दीजिएगा मेरे प्यारे भाई, आत्मीय सभा, इसका सही आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा मेरे प्यारे भाई बहन यहाँ पर जो भी प्यारे मित्र बता रहे हैं राजा राम मोहन राय, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। 1815 में गाइस आत्मीय सभा की स्थापना जो है ये कलकत्ता में राजा राम मोहन राय ने की थी। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन इलाहाबाद में अठारह सौ सत्तावन के संग्राम से संबंधित नेता थे? निम्नलिखित में से कौन गाइस इलाहाबाद में अठारह सौ सत्तावन के संग्राम से संबंधित नेता थे? इसका आंसर आप सभी को बताना है।
सही आंसर हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा गाइस मौलवी लियाकत अली। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला गाइस की सैंधव सभ्यता की ईंटों का अलंकरण जो है ये किस स्थान से मिला है? फटाफट आंसर देंगे। सैंधव सभ्यता की ईंटों का अलंकरण जो है ये किस स्थान से मिला है? ध्यान रखिएगा मेरे प्यारे भाई, इसका सही आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा कालीबंगा से। मेरे प्यारे मित्र, एक बात आप और याद रखिएगा कि अगर आपसे ये प्रश्न पूछा जाता है कि कालीबंगा उत्तर प्रदेश के किस राज्य से संबंधित है, तो याद रखिएगा मेरे प्यारे भाई, ये है राजस्थान से। कहाँ से है भैया? ये है आपका राजस्थान से है। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। यहाँ पर जो भी प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर ऑप्शन ए कालीबंगा बता रहे हैं, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। मेरे प्यारे भाई, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि आने वाली हर एक नई क्लास की, हर एक नई UPSSSC PET की प्रैक्टिस क्लास आपको समय से मिला करे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस। अगला प्रश्न आपके सामने, निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने केंद्र में द्वैध शासन प्रणाली जो है स्थापित किया? निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने केंद्र में द्वैध शासन प्रणाली स्थापित किया? क्वेश्चन नंबर छः का आंसर आप बताएंगे, सही आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा आपका, हो जाएगा भारत शासन अधिनियम 1935। करेक्ट आंसर हो जाएगा डियर फ्रेंड्स, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत गाइज अधिनियम केंद्र ने द्वैध में शासन प्रणाली स्थापित किया। राइट आंसर हो जाएगा डियर फ्रेंड्स आपका, वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन कि महात्मा गांधी ने किस आंदोलन के लिए करो या मरो का नारा दिया था? Very very important question exam की दृष्टि से गाइज, फटाफट आंसर देंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ध्यान दीजिएगा मेरे प्यारे भाई, क्वेश्चन क्या है कि महात्मा गांधी ने किस आंदोलन के लिए करो या मरो का नारा दिया? इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवन का, वो हो जाएगा भारत छोड़ो आंदोलन के लिए। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला गाइस क्वेश्चन है कि भारत के भीतर और बाहर दोनों में क्रांतिकारी की सक्रिय भूमिका निभाने वाले एकमात्र भारतीय राजकुमार कौन थे? भारत के भीतर और बाहर दोनों में क्रांतिकारी की सक्रिय भूमिका निभाने वाले एकमात्र भारतीय राजकुमार, मेरे प्यारे भैया यहाँ पर याद रखिएगा सही आंसर हो जाएगा आपका, हो जाएगा राजा महेंद्र प्रताप। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर बता रहे हैं राजा महेंद्र प्रताप, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने गाइस कि विश्व इतिहास की झलक यानी ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री के रचयिता कौन है? इसका आंसर आप बताएंगे गाइस, विश्व इतिहास की झलक का इसके रचयिता कौन है? और ये प्रश्न आपकी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण भी है, तो फटाफट आंसर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा?
ध्यान रखिएगा मेरे प्यारे भाई, इसका सही आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू। करेक्ट आंसर हो जाएगा डियर फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर ए। गाइस विश्व इतिहास की झलक, इसके रचयिता कौन है? वो है Jawaharlal Nehru, option A correct हो जाएगा। भारत के स्वतंत्रता के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? भारत के स्वतंत्रता के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? इसका आंसर आप बताएंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, वो हो जाएगा क्लीमेंट एटली। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। भारत में स्वतंत्रता गाइस जब हुई तो उस समय इंग्लैंड के जो प्रधानमंत्री थे ये कौन थे गाइस? वो थे क्लीमेंट एटली। करेक्ट आंसर हो जाएगा डियर फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला गाइस कि सूर्य तथा पृथ्वी के मध्य ग्रह कौन सा है? अब देखो मेरे प्यारे भाई, ये प्रश्न जो है आप बिल्कुल आसानी से याद रख सकते हो। अब देखो गाइस यहाँ पर जैसे ये आपका हो गया सूर्य, ठीक है। चलो मैं गाइस यहाँ पर आपको प्रैक्टिकली के तौर पे दिखाता हूँ। गाइस ये आपका हो गया सूर्य, इसके बाद आता है मेरे प्यारे भाई बुध, फिर शुक्र, फिर पृथ्वी, एक मिनट, पृथ्वी और फिर मंगल। अब देखो मेरे प्यारे भाई हमसे पूछा क्या गया है, सूर्य और पृथ्वी के बीच। तो गाइज बुध और शुक्र क्या हो जाएगा? बुध और शुक्र। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. दूसरी बात आप याद रखिएगा गाइज कि बुध और शुक्र ये दो ऐसे गाइज ग्रह हैं जिनके कुछ भी या कोई भी उपग्रह नहीं है, ठीक है। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे भाई आपका? बुध एवं शुक्र, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य की सीमाएं भूटान राष्ट्र के साथ नहीं मिलती हैं? निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य की सीमाएं भूटान राष्ट्र के साथ नहीं मिलती हैं? क्वेश्चन नंबर बारह का आंसर आप बताएंगे, सही आंसर क्या हो जाएगा? ध्यान रखिएगा मेरे प्यारे भैया, इसका सही आंसर हो जाएगा मेघालय। गाइस मेघालय के साथ जो भूटान की सीमा है ये नहीं मिलती है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला गाइस कि कौन सा पर्वत हिमालय श्रृंखला का अंग नहीं है? कौन सा पर्वत हिमालय श्रृंखला का अंग नहीं है? इसका आंसर आप बताएंगे फटाफट। और मेरे प्यारे भैया अगर आपने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया तो एक बार सभी मित्र क्लास को दिल की गहराई से लाइक जरूर कर देंगे। जो भी प्यारे भाई बहन मित्र चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि आने वाली हर एक नई क्लास की नोटिफिकेशन आपको समय से मिला करे। तो जो भी प्यारे भाई बहन चैनल पर पहली बार आए हमें सब्सक्राइब कर लेंगे और जिन्होंने भी अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया हमें सभी मित्र एक बार क्लास को दिल की गहराई से लाइक जरूर कर देंगे। मेहनत और शिद्दत हम आपके लिए लगा रहे हैं मेरे प्यारे भाई, पूरी जी जान लगा रहे हैं ताकि आप अपने एग्जाम में एक अच्छा प्रदर्शन दिखा सको गाइस, आप अपने एग्जाम में एक अच्छा स्कोर अर्जित कर सको। इसीलिए गाइस मैं आपके लिए प्रैक्टिस की क्लास ला रहा हूँ, ठीक है। तो देखो गाइस ये कौन सा पर्वत हिमालय श्रृंखला का अंग नहीं है? करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तेरह का आपका वो हो जाएगा मेरे प्यारे भाई अरावली। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला गाइस की सुंदरबन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियां कौन सी हैं?
सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियाँ कौन सी हैं, यह प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, वो हो जाएगा गंगा और ब्रह्मपुत्र। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। मेरे प्यारे भैया याद रखिएगा, सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियाँ हैं गंगा और ब्रह्मपुत्र। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर ऑप्शन ए बता रहे हैं, गंगा और ब्रह्मपुत्र, बिल्कुल सही करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। चलो आगे बढ़ें, आगे बढ़ें प्यारे भाई, जल्दी जल्दी बताइए, सभी मित्र बताइए आगे बढ़ा जाए। और मेरे प्यारे भाई आगे कब बढ़ा जाएगा, जब आप क्लास को लाइक कर दोगे। तो एक बार सभी मित्र पहले लाइक कर दो फिर आगे बढ़ा जाए। पहले सभी मित्र लाइक कर दो। अगला गाइस की शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना जो है ये कहाँ है? शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना कहाँ है? क्वेश्चन नंबर पंद्रह का आंसर आप बताएंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो अब ध्यान दीजिए मेरे प्यारे भाई, शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना कहाँ है, ये प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। राइट हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा कर्नाटक में। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर ऑप्शन डी कर्नाटक बता रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने, किसी देश का जीवन स्तर जो है ये प्रतिबिंबित होता है। गाइस ये जो है किसी भी देश का जीवन स्तर जो है ये किस तरीके से प्रतिबिंबित होता है, ये प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। हमारे सभी प्यारे भाई बहन जल्दी जल्दी बताएंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, याद रखिएगा वो हो जाएगा प्रति व्यक्ति आय से। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। जो भी हमारे प्यारे भाई मित्र यहाँ पर ऑप्शन बी बता रहे हैं प्रति व्यक्ति आय से, बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। अगला गाइस की ऑपरेशन फ्लड का संबंध जो है ये निम्नांकित में से किससे है? ऑपरेशन फ्लड का संबंध जो है ये किससे है? फटाफट आंसर देंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ध्यान दीजिएगा मेरे प्यारे भाई, ऑपरेशन फ्लड इसका संबंध जो है गाइस ये दुग्ध उत्पादन से है। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर ऑप्शन बी बता रहे हैं, बहुत ही गजब का आंसर दे रहे हैं, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस आ रहा है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? दुग्ध उत्पादन या दूध का उत्पादन। राइट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई ऑप्शन बी। अगला गाइस की बहुराष्ट्रीय कंपनी से क्या तात्पर्य है? बहुराष्ट्रीय कंपनी से क्या तात्पर्य है? क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का आंसर आप बताएंगे, सही आंसर क्या हो जाएगा? तो ध्यान दीजिए मेरे प्यारे भाई, बहुराष्ट्रीय कंपनी इसका तात्पर्य क्या है गाइस? ऐसी कंपनी जो कई देशों में अपना कार्य संचालन करती हो, ऐसी कंपनी जो कई देशों में अपना कार्य संचालन करती हो उसे कहा जाता है बहुराष्ट्रीय कंपनी। करेक्ट आंसर हो जाएगा my dear friends, वो हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न आपके सामने, यदि सकल राजकोषीय खाते में से ब्याज भुगतान को निकाल दिया जाए तो अवशेष को क्या कहा जाएगा?
यदि गाइज सकल राजकोषीय घाटे में से ब्याज के भुगतान को हम निकाल दें तो गाइज जो अवशेष होगा उसे क्या कहा जाएगा, ये प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। मेरे प्यारे भाई याद रखिएगा उसे कहा जाएगा सकल प्राथमिक घाटा। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर ऑप्शन ए बता रहे हैं सकल प्राथमिक घाटा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला गाइस क्वेश्चन है कि भारत में आर्थिक नियोजन का पिता किसे कहा जाता है? मेरे प्यारे भाई आप समझते हैं गाइस की क्लास को लाइक करना आपकी जिम्मेदारी है, फर्ज आपका है, तो लाइक जरूर करना, ठीक है। भारत में आर्थिक नियोजन का पिता जो है यह किसे कहा जाता है, ये फ्रेंड्स आपसे पूछा जा रहा है। राइट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई वो हो जाएगा यम विश्वेश्वरैया को। करेक्ट आंसर हो जाएगा डियर फ्रेंड्स आपका वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न आपके सामने, संसदीय तंत्र में निम्नलिखित में से वास्तविक कार्यपालिका कौन है? संसदीय तंत्र में निम्नलिखित में से कौन वास्तविक कार्यपालिका है? फटाफट आंसर देंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर इक्कीस है। सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई वो हो जाएगा यहाँ पर आपका मंत्री परिषद। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला गाइस कि भारतीय संविधान के किस भाग में संघीय न्यायपालिका का उल्लेख किया गया है? भारतीय संविधान के किस भाग में संघीय न्यायपालिका का उल्लेख किया गया है? इसका आंसर आप सभी प्यारे भाई बहन बताएंगे। राइट आंसर क्या हो जाएगा? हमारे सभी मित्र प्लीज़ जल्दी जल्दी आंसर देने की कोशिश कीजिए। और जो भी प्यारे भाई बहन अभी तक क्लास को शेयर नहीं किए वो एक बार क्लास को दिल की गहराई से शेयर ज़रूर कर दें। देखो गाइस मैं आपका पूरा का पूरा पंद्रह PRACTICE SET करवा दूंगा जो अंकित भाटी सर का है, ठीक है। और बाकी बचा गाइस आपका दूसरा पब्लिकेशन, वो जिस पब्लिकेशन का आप कहेंगे उस पब्लिकेशन का मैं करवा दूंगा, बिल्कुल आप चिंता ना करें, ठीक है। और गाइस मैं कोशिश करूंगा कि दो या तीन दिन के अंदर ही आपका पूरा पंद्रह खत्म कर दूं, ठीक है, जल्दी से जल्दी, ताकि गाइस आप दूसरी पब्लिकेशन का प्रैक्टिस भी कर सको। देखो जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतना ही आपका अच्छा स्कोर रहेगा, है ना। तो मेरे प्यारे भाई इसके बाद अभी तो आपके अंकित भाटी सर की प्रैक्टिस क्लास चल रही है गाइस, जैसे आपका ये पंद्रह PRACTICE SET कंप्लीट होता है उसके बाद आपको किस पब्लिकेशन का PRACTICE SET चाहिए वो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो देखो भारतीय संविधान के किस भाग में संघीय न्यायपालिका का उल्लेख किया गया है? सही, अरे ये क्या हो गया, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका, हो जाएगा भाग पाँच में। करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई आपका ऑप्शन नंबर डी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर ऑप्शन डी भाग पाँच बता रहे हैं, बिल्कुल सही करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने, इसको देखिए, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया है? मेरे प्यारे भाई ये प्रश्न आपकी परीक्षा में बन सकता है, क्योंकि गाइज इस समय अनुसूचित जातियां और अनुसूचित जनजातियों को लेकर के कई सारी गाइज चर्चाएं चल रही हैं। गाइज कुछ जातियों को शामिल करने की बात की जा रही है, तो मेरे प्यारे भाई इसी वजह से ये प्रश्न आपकी परीक्षा में बनने की संभावना है। तो याद रखिएगा गाइज, इसको आप ढंग से समझ लीजिएगा, चाहे तो पेन डाउन कर लें, नोट कर लें, रट लें, रट्टा मार लें, कुछ भी कर लें, दिमाग में किसी तरीके से भी सेट कर लें, लेकिन गाइज ये क्वेश्चन आपको याद हो जाना चाहिए, ठीक है।
अब देखो गाइस, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में इसका उल्लेख किया गया है? सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भैया, वो हो जाएगा अनुच्छेद नंबर 335 में। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? अनुच्छेद 335 में। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर बता रहे हैं, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला गाइस क्वेश्चन क्या कह रहा है? विश्व का सबसे बड़ा लिखित एवं सबसे अधिक व्यापक संविधान किस देश का है? विश्व का सबसे बड़ा लिखित एवं सबसे अधिक व्यापक संविधान किस देश का है? ये प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, वो हो जाएगा हमारे भारत का। भारत का सबसे बड़ा गाइस हस्तलिखित यानी हाथों से लिखा हुआ और गाइस सबसे बड़ा व्यापक संविधान जो है ये किस देश का है? तो वो है भारत का। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर ऑप्शन बी बता रहे हैं, बिल्कुल करेक्ट परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने गाइस कि जिला धीश प्रशासन की धुरी है, जिलाधीश प्रशासन की धुरी है, यह कथन जो है ये किसका है? फटाफट आंसर देंगे। जिलाधीश प्रशासन की धुरी है, यह कथन किसका है? पंडित जवाहरलाल नेहरू, अटल बिहारी वाजपेयी, इंदिरा गांधी या फिर हीरा लाल शास्त्री। याद रखिएगा जिलाधीश प्रशासन की धुरी है, ये कथन जो है गाइस ये किसका है? याद रखिएगा मेरे प्यारे भाई अटल बिहारी वाजपेयी का। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन की क्यूसेक मापन की इकाई है, यानी कि क्यूसेक से क्या मापा जाता है। गाइस ये सारा का सारा मैंने साइंस की क्लास में आपको एक अच्छे ढंग से समझा दिया है, आप उसको ज़रूर देख लीजिएगा मेरे प्यारे भाई, बहुत ही बेहतर आपका प्रैक्टिस हो रहा है। ठीक है, बहुत ही लाजवाब गाइस क्लास आपकी वो है। और गाइस आपकी बहुत जल्द आ रही है गाइस करंट अफेयर की एक महामैराथन क्लास। ठीक है, बहुत जल्द आ रही है मेरे प्यारे भाई, तैयार रहिएगा। क्यूसेक से क्या मापा जाता है? याद रखिएगा जल का बहाव। जल का बहाव किससे मापा जाता है? क्यूसेक से। जल की मात्रा गाइस किससे मापी जाती है? तो ये लीटर से मापी जाती है। बाकी बचा आपका जल का शुद्धता जो है ये फैदम से मापा, सॉरी गाइस जल की गहराई जो है ये फैदम से मापी जाती है। और जो गाइस जल की शुद्धता है ये गाइस ये टेरिडियस से मापी जाती है। ठीक है, अगला गाइस क्वेश्चन है कि कमरे में लगा लगा हुआ वातानुकूलक क्या नियंत्रित करता है? वातानुकूलक मतलब होता है गाइस आपका एसी। ठीक है, एसी जो है गाइस यह क्या नियंत्रित करता है, इसका आंसर आप बताएंगे। राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रश्न आपके परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट क्वालिटी वाला है, बताएंगे इसका परफेक्ट आंसर। तो देखो मेरे प्यारे भाई, कमरे में लगा हुआ वातानुकूलक जो है ये गाइस क्या नियंत्रित करता है, ये प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। मेरे प्यारे भाई याद रखिएगा इसका जो सही आंसर हो जाएगा, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि गाइस केवल और केवल आर्द्रता और तापक्रम, आर्द्रता और तापक्रम को नियंत्रित करता है। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला गाइस क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक कार बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघट्य क्या है? गाइस बैटरी में हम किस अम्ल का प्रयोग करते हैं? दूसरी बात आप याद रखिएगा उसे अम्लों का राजा या अम्लराज भी कहा जाता है। अब गाइस ये दो दो टिप्स मैंने आपको बता दिए हैं, अब आप आसानी से इसका आंसर बता सकते हैं। फटाफट कमेंट करके बताइए, एक कार बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघट्य क्या होता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल या नाइट्रिक अम्ल या फिर आसुत जल।
ध्यान रखिएगा मेरे प्यारे भाई, एक कार बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघट्य आपसे पूछा गया है, सही आंसर हो जाएगा आपका, हो जाएगा सल्फ्यूरिक अम्ल। मेरे प्यारे भाई दूसरी बात आप याद रखिएगा, सल्फ्यूरिक अम्ल जो है ये गाइज इसको अम्लों का राजा या अम्लराज भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये दोनों आप याद रखिएगा, आपसे पूछा जा सकता है कोई भी क्वेश्चन। अगला गाइज कि वायुयान के टायरों में कौन सी गैस भरी जाती है? वायुयान के टायरों में कौन सी गैस भरी जाती है, इसका आंसर आप बताएंगे। क्वेश्चन नंबर उनतीस। अब देखो मेरे प्यारे भाई, वायुयानों के टायरों में कौन सी गैस भरी जाती है? सही आंसर हो जाएगा आपका, हो जाएगा नाइट्रोजन। कौन सी गैस भरी जाती है? नाइट्रोजन। मेरे प्यारे भाई दूसरी बात आप याद रखिएगा, अगर आपसे ये प्रश्न पूछा जाता है कि गुब्बारों में कौन सी गैस भरी जाती है, तो याद रखिएगा मेरे प्यारे भाई जो गैस वाला गुब्बारा होता है उसमें हीलियम गैस भरी जाती है, और वायुयान के जो टायर होते हैं गाइस जिसमें नाइट्रोजन गैस भरी जाती है। अगला गाइस की हाइड्रोपोनिक्स क्या है? हाइड्रोपोनिक्स क्या है, इसका आंसर आप बताएंगे। अब देखो मेरे प्यारे भाई हाइड्रोपोनिक्स क्या है? हाइड्रोपोनिक्स वो है गाइस जो बिना गाइस मृदा यानी कि बिना मिट्टी के ही गाइस पादप यानी पौधे का रूप कर ले, ठीक है। तो मृदा विहीन पादप संवर्धन, सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। जैसे गाइस आपका जलकुंभी हो गया, ठीक है, ये है गाइस हाइड्रोपोनिक्स का उदाहरण है। ओके, तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। जो भी प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मेरे प्यारे भैया अगला क्वेश्चन आपके सामने, आँख खुलना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? गाइस जो आपके बीच में बाकी बचे हुए आपके गाइस पांच क्वेश्चन मैथ के थे वो मैंने स्किप कर दिए हैं। फुल पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम पर, आप जा करके इसके प्रैक्टिस को हल कर लीजिएगा, अपने खुद से मैथ को भी हल कर लीजिएगा। और जो भी प्रश्न आपके हल नहीं होते हैं गाइज वो आप चाहे मुझे इंस्टाग्राम पर या व्हाट्सएप पर, टेलीग्राम पर, जहाँ भी चाहें गाइज आप वहाँ पर मुझे मैसेज कर सकते हैं। वहाँ पर गाइज आप उसका स्क्रीनशॉट लेकर के भेज सकते हैं, आपको मैं बता दूंगा, ठीक है, बिल्कुल आप चिंता ना करें। अब देखो गाइज आँख खुलना मुहावरे का सही अर्थ आपसे पूछा गया है, सही आंसर हो जाएगा ज्ञान होना, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला गाइस कि जो आंखों के सामने हो के लिए एक शब्द क्या होगा? जो आंखों के सामने हो इसके लिए प्रयुक्त एक शब्द क्या होगा, ये प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा प्रत्यक्ष। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। मेरे प्यारे भैया याद रखिएगा जो आंखों के सामने हो इसके लिए जो गाइस प्रयुक्त शब्द होगा ये क्या हो जाएगा आपका प्रत्यक्ष। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला गाइस कि सुमित्रा नंदन पंत को किस कीर्ति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? गाइस सुमित्रा नंदन पंत को किस कीर्ति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार से नवाजा गया है, ये प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, जल्दी जल्दी आंसर देंगे।
तो ध्यान दीजिएगा मेरे प्यारे भाई किस कीर्ति पर, तो वो हो जाएगा आपका चिदम्बरा पर। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। और याद रखिएगा इस कब दिया गया, तो उन्नीस सौ अड़सठ में। कब दिया गया? उन्नीस सौ अड़सठ में। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर डी चिदम्बरा। अगला प्रश्न है कि भुजंग का पर्यायवाची शब्द नहीं है। ध्यान दीजिएगा, आपसे पूछा जा रहा है नहीं है, जल्दबाजी नहीं करेंगे। भुजंग का पर्यायवाची शब्द नहीं है। अब देखो मेरे प्यारे भाई, ब्याल, सर्प, पन्नग, ये गाय जो है ये भुजंग के पर्यायवाची होते हैं, लेकिन मेरे प्यारे भाई गरुड़ जो है ये भुजंग का पर्यायवाची नहीं है, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर बी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन मित्र ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने गाइस की आवृत शब्द का विलोम क्या होगा? आवृत शब्द का विलोम क्या होगा? फटाफट आंसर देंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? और मेरे प्यारे भाई अगर आपने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि गाइस मेहनत और शिद्दत हम आपके लिए लगा रहे हैं तो जिम्मेदारी आपकी बनती है, ये आपका फ़र्ज़ है कि कम से कम आप क्लास को तो लाइक कर ही सकते हो। तो जो भी प्यारे भाई बहन अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया, हम एक बार लाइक ज़रूर कर देंगे। आवृत्त का विलोम आपसे पूछा गया है, इसका अपोजिट वर्ड पूछा गया है। राइट आंसर हो जाएगा अनावृत। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर डी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर अनावृत बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने गाइस की आईआईटी मद्रास, आईआईटी मद्रास से इनक्यूबेटेड स्टार्टअप ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर चुना है? गाइस आईआईटी मद्रास से इंक्यूबेटेड स्टार्टअप ने अपना किसे ब्रांड एम्बेसडर चुना है, ये प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा, हो जाएगा स्मृति मंधाना को। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। शायद ये कल के भी PRACTICE SET में गाइज आपका क्वेश्चन था, क्योंकि गाइज ये क्वेश्चन आपका थोड़ा कहा जाए तो इंपॉर्टेंट क्वालिटी वाला, इसीलिए गाइज लगता है कि दो दो बार दे दिया गया है। अगला गाइज की इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के नए सचिव किन्हें बनाया गया है? इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय का नया सचिव किन्हें बनाया गया है? सही आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा अजय प्रकाश साहनी को। Option number D correct answer हो जाएगा। अगला गाइस की गांधी टोपी गवर्नर नामक पुस्तक का विमोचन जो है ये किसके द्वारा किया गया? गांधी टोपी गवर्नर नामक पुस्तक का विमोचन किसके द्वारा किया गया? इसका आंसर आप बताएंगे। राइट आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा M Venkaiah Naidu. Correct answer क्या हो जाएगा आपका? Option number D M Venkaiah Naidu. Guys Gandhi टोपी गवर्नर इस पुस्तक का विमोचन जो है किसके द्वारा किया गया है? एम वेंकैया नायडू के द्वारा। अगला गाइस क्वेश्चन की गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले लोगों को फ्री इंटरनेट सेवा प्रदान करने वाला पहला राज्य कौन सा? भैया अगर हमारे यहाँ ऐसा हो जाता तो बहुत अच्छा होता, आप यही सोच रहे हैं ना? तो मेरे प्यारे भाई बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा?
देखो गाइस, गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले लोगों को फ्री इंटरनेट सेवा प्रदान करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? वो हो जाएगा गाइस आपका केरल। क्या हो जाएगा? केरल। गैया भैया यहाँ पर केरल तो तो कोई होगा ही नहीं शायद, केरल से तो कोई नहीं होगा, क्योंकि गाइस अगर केरल से होता तो उसको फ्री इंटरनेट सुविधा मिलती है ना। हमारे यहाँ नहीं है गाइस, अगर हो जाता तो बहुत अच्छा होता, चाहे जितनी लाइव क्लास लो कोई दिक्कत ही ना, है ना। तो गाइस फ्री इंटरनेट सेवा कहाँ से गाइस दी जा रही है? जो गरीबी रेखा से नीचे हैं, है ना, तो वो गाइस केरल वालों को दी जा रही है। अगला देखो, राजनीतिक गतिरोध के चलते निम्नलिखित में से किस देश के प्रधानमंत्री अब्दुल्ला हमदोह ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया? अब मेरे प्यारे भाई अगर आप ये जानते होंगे कि अब्दुल्ला हमदोह जो हैं ये कहाँ के प्रधानमंत्री थे तो बिल्कुल आसानी से आप आंसर बता सकते हो। अब देखो मेरे प्यारे भाई कहाँ के थे? ऑप्शन नंबर ए सूडान के थे। कहाँ के थे? सूडान के थे। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला देखो, 22 अगस्त 2021 को किस राज्य में पहला अल्कोहल म्यूजियम खोला गया है? 22 अगस्त 2021 को किस राज्य में पहला अल्कोहल म्यूजियम खोला गया है? सही आंसर हो जाएगा आपका, हो जाएगा गोवा में। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला गाइस की 28 सितंबर 2021 को बंगाल की खाड़ी से उठने वाले चक्रवर्ती तूफान गुलाब का नाम किस देश ने रखा? इसका आंसर आप बताएंगे। 28 सितंबर 2021 को बंगाल की खाड़ी से उठने वाले चक्रवर्ती तूफान गुलाब का नाम किस देश ने रखा? तो ध्यान रखिएगा मेरे प्यारे भाई, किस देश ने रखा? पाकिस्तान ने। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला गाइस कि हाल ही में हिंदी पत्रकारिता दिवस जो है ये कब मनाया गया? हाल ही में हिंदी पत्रकारिता दिवस जो है ये कब मनाया गया? इसका आंसर आप बताएंगे। राइट आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, वो हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 58 का। जो भी हमारे प्यारे भाई मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि 30 मई को, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला गाइस कि हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह ने नए अंतर्राष्ट्रीय खेल परिसर की आधारशिला कहाँ रखी? हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह ने नए अंतर्राष्ट्रीय खेल परिसर की आधारशिला कहाँ रखी? सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 59 का। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि गाइज अहमदाबाद में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा। हाल ही में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के अनुसार भारत का सबसे बड़ा स्वर्ण भंडार जो है ये कहाँ है? हाल ही में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के अनुसार भारत का सबसे बड़ा स्वर्ण भंडार जो है ये कहाँ है? इसका आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 60।
सही आंसर हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा मेरे प्यारे भाई बिहार में है, option number C correct answer हो जाएगा। अगला गाइस कि भारत सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ साझा करता है? भारत जो है ये सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ साझा करता है, ये प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन का, वो हो जाएगा बांग्लादेश के साथ, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला गाइस कि टेंगे जो है ये जिस देश की मुद्रा है उस देश की राजधानी, और शायद ये भी क्वेश्चन गाइस मैंने आपको पहले पढ़ाया है तो शायद आप इसका आंसर जानते होंगे, तो ध्यान दीजिएगा मेरे प्यारे भाई टेंगे, टेंगे जो है किस देश की मुद्रा है? गाइस ये देखो टेंगे जो है गाइस ये जिस देश की मुद्रा है उस देश की राजधानी क्या है, वो है गाइस नूर सुल्तान। क्या है? ऑप्शन नंबर ए आपका राइट हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई ऑप्शन ए बता रहे हैं करेक्ट हो जाएगा। विश्व की विशालतम लोकतांत्रिक प्रजातंत्र भारत की प्रथम लोकसभा कब आयोजित की गई थी? गाइस देखो घुमाया गया क्वेश्चन केवल और केवल आपसे कुल मिलाकर के गाइस सौ की बात की एक बात यह है कि गाइस भारत की प्रथम जो लोकसभा है ये कब आयोजित की गई, इसका आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री सही आंसर हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा गाइस ये तेरह मई उन्नीस सौ बावन को, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला गाइस की I am F का पूरा नाम क्या है? I am F का पूरा नाम क्या है, इसका आंसर आप बताएंगे। राइट आंसर क्या हो जाएगा? याद रखिएगा मेरे प्यारे भैया इसका सही आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा international monetary fund. Correct answer हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर बता रहे हैं इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। विक्टोरिया मेमोरियल जो है ये किस शहर में स्थित है? विक्टोरिया मेमोरियल जो है ये किस शहर में स्थित है, इसका आंसर आप बताएंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव का राइट आंसर क्या हो जाएगा? अब ध्यान दीजिए मेरे प्यारे भाई विक्टोरिया मेमोरियल ये गाइस जो है ये किस शहर में स्थित है, ये प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। सही आंसर हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव का, वो हो जाएगा मेरे प्यारे भाई कोलकाता में। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। लोक चित्रकला की मधुबनी शैली भारत के किस राज्य में प्रचलित है? लोक चित्रकला की मधुबनी शैली भारत के किस राज्य में प्रचलित है, इसका आंसर आप बताएंगे। सही आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा बिहार में, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। भारत के किस राज्य में गुप्त काल के मंदिर अच्छी आकृति में पाए जाते हैं? भारत के किस राज्य में गुप्त काल के मंदिर जो हैं ये अच्छी आकृति में पाए जाते हैं, इसका आंसर आप बताएंगे। राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन सही आंसर हो जाएगा आपका मध्य प्रदेश में, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला गाइस कि व्यास सम्मान निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में दिया जाता है? व्यास सम्मान जो है ये किस क्षेत्र में दिया जाता है, ये प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। फटाफट आंसर देंगे। राइट आंसर हो जाएगा आपका साहित्य के क्षेत्र में, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर ऑप्शन ए साहित्य बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। आगा खां कप का संबंध किस खेल से है? आगा खां कप का संबंध जो है ये किस खेल से है, इसका आंसर आप बताएंगे फटाफट। राइट आंसर क्या हो जाएगा?
ध्यान रखिएगा मेरे प्यारे भाई, इसका सही आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा भारत का जो राष्ट्रीय खेल हॉकी है गाइज उससे है। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका option number A. Aga Khan cup का संबंध जो है किस खेल से है गाइज, वो है हॉकी से। अगला कि हरित गृह प्रभाव का अर्थ क्या है? हरित गृह प्रभाव का अर्थ क्या है, ये प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, फटाफट आंसर दीजिए। सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सत्तर का हो जाएगा गाइस वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसों के घनीकरण के साथ वायुमंडल के तापमान का बढ़ना। वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसों के घनीकरण के साथ साथ वायुमंडल के तापमान का बढ़ना, ये जो है गाइस ये हरित गृह प्रभाव का अर्थ हो जाएगा। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। तो मेरे प्यारे भाई हमने यहाँ पर जीके और हिंदी के क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया। गाइस आपका स्कोर कितना रहा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और मेरे प्यारे भाई अगर आपको हमारी मेहनत अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक जरूर कर देना। जो भी गाइस चैनल पर पहली बार आए मैं सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे ताकि आने वाली हर एक नई क्लास की नोटिफिकेशन आपको समय से मिला करे। तो जो भी मेरे चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेंगे। इस क्लास की फुल पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगी, जाकर के टेलीग्राम चैनल को विजिट कीजिए। टेलीग्राम चैनल की जो गाइस लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मैं अवेलेबल करवा दूंगा, या फिर गाइस आप सर्च कर लें exam guruji by arvind sir. ये गाइस आपको टेलीग्राम पर सर्च कर लेना है, आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन हो सकते हैं, ठीक है। और आज के इस क्लास में आपका स्कोर कितना रहा जरूर बताइएगा। और गाइस इसी तरीके से daily UPSSSC PET की प्रैक्टिस क्लास के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और मेरे प्यारे भाई आपका ये पंद्रह PRACTICE SET बहुत जल्दी पूरा कर दूंगा गाइस। आज आपका आठ हो गया है और गाइस कितना बचा सात में गाइस कल कंप्लीट करवा दूंगा, बिल्कुल चिंता ना करो। कल नहीं तो परसों तक गाइस आपका कंप्लीट हो जाएगा ग्यारह बारह बजे तक, ठीक है। बहुत जल्द मैं गाइस कंप्लीट करने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि गाइस जैसे ही आपका ये पंद्रह कंप्लीट हो मैं दूसरे प्रकाशन की PRACTICE SET जो है ये स्टार्ट कर दूँ। और गाइस इसके बाद आपको किस प्रकाशन की PRACTICE SET चाहिए कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। हम आपके कमेंट का इंतजार करेंगे। तो मेरे प्यारे भाई आज की इस बेहतरीन लाजवाब क्लास में इतना ही, मिलते हैं दूसरे नई क्लास में। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए, जी जान शिद्दत के साथ लगे रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।